नमस्कार, एस्ट्रो योगी में आपका स्वागत है। मैं हूं आचार्य आशीष डंगवाल और आज हम बात करेंगे इस वीडियो में दैनिक राशिफल की। दर्शकों, शुरू करने से पहले खास अपील, अभी तक अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक भी करें और अपने मित्रों को शेयर भी करें।
राशि मेष ओवरव्यू।
विद्यार्थी आज अपनी पढ़ाई को एक तरफ रखकर अपने दोस्तों के साथ मौज मस्ती करना चाहेंगे। आज आप अपने दोस्तों के साथ घूमने फिरने जाएं, लेकिन इसके बाद फिर से पढ़ाई में लग जाएं।
राशि मेष रोमांस।
दंपत्ति अपने संबंध में शांति, ठहराव व पूर्णता महसूस करेंगे। इस समय का आनंद उठाने के आप हकदार हैं, इसलिए खुलकर मौज मस्ती करें।
राशि मेष करियर।
आज उनके लिए सुनहरा दिन है जो रक्षा सेवा में जाना चाहते हैं। यदि इस प्रकार का भविष्य बनाना आपके मन में है तो आज इस विषय में आगे बढ़ना चाहिए। आप देखेंगे कि व्यावसायिक दृष्टिकोण से भी ये क्षेत्र आपके लिए फायदे का सौदा होगा।
राशि मेष फाइनेंस।
अपने आर्थिक हालात से निपटने के लिए आपको आज किसी आर्थिक सलाहकार की जरूरत पड़ेगी। सोच समझकर अपने सलाहकार का चुनाव करें। आपको उसकी सलाह से अच्छी दिशा मिलेगी। गाड़ी पटरी पर आ जाएगी।
राशि मेष हेल्थ।
ज्यादा कोलेस्ट्रॉल और स्नैक्स वाले खाने से दूर रहें। ताजा फल खाएं, क्योंकि आज से ही आपको अपनी सेहत का ध्यान रखना होगा। आपको लक्ष्य निर्धारित करना होगा और ये लक्ष्य आपको अच्छी आदतों और जीवन शैली की ओर ले जाएगा। तो इस समय आप पौष्टिक भोजन और व्यायाम की आदत डालें ताकि आपको अच्छे परिणाम मिलें।
राशि वृष ओवरव्यू।
कार्य कुशलता का गुण आप में कूट-कूट कर भरा है, जो इन दिनों और अधिक बढ़ जाएगा। आप सकारात्मक और रचनात्मक ऊर्जा से भरे हैं, इसलिए आसानी से उन सभी समस्याओं का हल ढूंढ लेंगे जिनको हल करना औरों के लिए नामुमकिन है। ये सब आप अपनी कार्यकुशलता और गहरी सोच के कारण ही कर पाते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि आपके इस हुनर से लोग आपसे बहुत प्रभावित हैं।
राशि वृष रोमांस।
आज आपके रिश्तों में गलतफहमी एवं तनाव पैदा हो सकता है, जिसे दूर होने में कुछ समय लगेगा। शुरू में ध्यान न देने के कारण समस्या गंभीर हो गई है। इसे दूर करने के लिए साथ बैठकर बातचीत द्वारा आराम से हल ढूंढा जा सकता है। इस समस्या के बारे में चर्चा से न बचें।
राशि वृष करियर।
आज आप अपने काम से परेशान रहेंगे। आपको महसूस होगा कि ऐसी बहुत सी बातें हैं जो कि आपके नियंत्रण में नहीं हैं, पर उनसे आपका काम प्रभावित होता है। आपको आपके काम के आधार पर परखा जाएगा, लेकिन आप सोचते हैं कि आप अपनी क्षमता के अनुसार उसे पूरा नहीं कर पाए हैं। आज इस बारे में अपने बॉस से बात करने में ना हिचकिचाएँ, वो आपके विचारों से सहमत ही होंगे।
राशि वृष फाइनेंस।
आज का दिन आपको सुनिश्चित रूप से उस प्राप्ति अथवा पदोन्नति के अवसर देगा जिसके विषय में आप लंबे समय से सोच रहे थे। आज अपनी गुणवत्ता का पूरा उपयोग कीजिए जिससे आपको लेकर किसी प्रकार की नकारात्मक बातें न हो सकें। आज का दिन आपको कोई अच्छा व्यापारिक अवसर दिला सकता है। ये समय सभी को प्रभावित करने का है, तो खुद को श्रेष्ठ सिद्ध करने के लिए चल पड़िए।
राशि वृष हेल्थ।
आज आप खुद को बेहतर महसूस करेंगे। आज आप बाहर जाने के लिए उत्साहित होंगे, इसलिए बाहर जाकर ताजी हवा का लाभ उठाएँ। आज आपका मनपसंद
राशि मिथुन ओवरव्यू।
उच्च अधिकारी आपके रास्ते में रोड़ा अटका सकते हैं, लेकिन आप अपने रास्ते पर अडिग रहें और आगे बढ़ना जारी रखें। ये वक्त जल्दी ही बीत जाएगा और आप सही समय पर अपना काम करवा पाएँगे, लेकिन आप किसी भी कीमत पर अपने लक्ष्य को पाने की आशा न छोड़ें।
राशि मिथुन रोमांस।
आपके जीवन में रोमांस की न्यूनता इसे नीरस बना रही है। सोच समझकर अपने जीवन में नई ताकत व स्फूर्ति लाने का प्रयास करें।
राशि मिथुन करियर।
आज आपको कोई बढ़िया विचार सूझ सकता है जो कि भविष्य में आपको धन लाभ दिलाएगा। अपने विचारों में रचनात्मकता लाएँ और ना जाने आपका कौन सा विचार आपके काम आ जाए। सोच समझकर ही कोई योजना बनाएँ और उस पर आज ही काम शुरू कर दें। इससे लंबे समय तक आपको लाभ मिलेगा।
राशि मिथुन फाइनेंस।
आज आपका दूसरों से मिलने का दिन है, अतः आप बाहर जाएँ व प्रियजनों का अभिनंदन करें। आपके नए संपर्क भविष्य में सहायक होंगे, इसलिए आप अपने व्यावसायिक पत्र को जेब से निकालें व दूसरों को देने से डरे नहीं। सभी संपर्क आपके लिए भाग्यशाली नहीं होंगे, उनमें से कोई एक या दो ही आपके लिए लाभदायक साबित हो सकते हैं। आपके विचार किसी को विशेष रूप से प्रभावित कर सकते हैं और आपके द्वारा किए गए इस प्रयास से आपको सम्मानित किया जा सकता है। आपने अच्छा कार्य किया है।
राशि मिथुन हेल्थ।
अगर आज आप काफी देर तक कंप्यूटर पर बैठे हैं तो आज ही जाकर अपनी आँखों की जाँच कराएँ। ध्यान रहे, आप ज्यादा देर तक स्क्रीन पर बैठकर काम ना करें और अपनी आँखों को आराम दें, वरना सर दर्द की परेशानी बराबर बनी रहेगी। आज अपनी आँखों का खास ख्याल रखें और कोई परेशानी पड़ने पर दवा जरूर लें।
राशि कर्क ओवरव्यू।
आज जरूरत पड़ने पर आपको मदद जरूर मिलेगी। कोई सत्ताधारी मुसीबत के समय आपकी मदद को आगे आएगा। इस सहायता का उपयोग करने में बिल्कुल भी न हिचकिचाएं। आज आप किसी मुसीबत का हल करने में पूरी तरह से सफल रहेंगे। मुसीबत से बाहर निकलने के लिए आपको अपनों की मदद लेनी चाहिए।
राशि कर्क रोमांस।
ना चाहते हुए भी आज आपका अपने साथी के साथ छुटपुट बातों पर मतभेद होगा। आपको चाहिए कि बिना बात पर अपने साथी पर गुस्सा ना उतारें। अपने उचित व्यवहार से आपसी गलतफहमियों को दूर करने का प्रयास करें।
राशि कर्क करियर।
उच्चाधिकारी आज आपके करियर को बढ़ाने में मदद करेंगे। आपने जिस तरह से अपने काम को संभाला है, उससे आपके उच्च अधिकारी बहुत खुश हैं। वे आपकी प्रशंसा भी कर रहे हैं। ऐसे ही मेहनत करते रहें। वैसे अब तक तो आप जान ही गए हैं कि सफलता के लिए कोई छोटा रास्ता नहीं होता।
राशि कर्क फाइनेंस।
इन दिनों यदि आप सावधान नहीं रहेंगे तो हो सकता है कि आपको कठिन परिस्थितियों से गुजरना पड़े। व्यवसाय कभी-कभी कठिन दौर से गुजरता है। किन्हीं कारणों से बाजार में बिकवाली कम हो जाती है, परंतु आपके उचित संपादन एवं सूझबूझ से यह पुनः ठीक से चल पड़ता है। यदि किसी योजना को आप अपना लक्ष्य मानकर कार्य करते हैं तथा रास्ते में आने वाले अवरोधों को दूर कर लेते हैं, तब वह दिन दूर नहीं जब सफलता आपके कदम चूमेगी और आप अपनी जीत पर खुश नजर आएंगे। अपने लक्ष्य की ओर इसी प्रकार ठोस कार्य जारी रखें। आप सभी धन बाधाओं को पार करते हुए सफलता हासिल करेंगे।
राशि कर्क हेल्थ।
आज कोई भारी सामान ना उठाएं, वरना कमर या जोड़ों में दर्द हो सकता है। अगर आप जरूरत से ज्यादा काम का बोझ लेंगे तो आज आपको किसी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है।
राशि सिंह ओवरव्यू।
आज आपको अपने आप से ये सवाल करना होगा कि आप क्यों अपने प्रियजनों से बेकार की बहस कर रहे हैं। हो सकता है आप किसी तनाव के कारण ये सब कर रहे हैं। आज आप अपने दिमाग को शांत रखने की कोशिश करें और अपने प्रियजनों को कुछ भी उल्टा सीधा कहने से बचें।
राशि सिंह रोमांस।
आज आपको किसी अनपेक्षित व्यक्ति से डेटिंग का प्रस्ताव मिल सकता है जो आपको हैरानी में डाल सकता है। जरूर जाएं और आनंद करें। अपने डांस के जूते पहनकर जाएं, क्योंकि आज आपका दिन खुशियों और मस्ती से भरा हुआ होगा। आनंद करें।
राशि सिंह करियर।
आज के दिन आपको लंबे समय से लंबित उन्नति मिल सकती है। हो सकता है कि आप इसकी अपेक्षा लंबे समय से कर रहे हों, लेकिन देर आए दुरुस्त आए। इस उन्नति से आपको एक लंबे अरसे के बाद समाधान मिलेगा।
राशि सिंह फाइनेंस।
अगर आपका अपना व्यवसाय है तो आप लंबे समय के लिए अपनी कंपनी का विस्तार करना चाहेंगे और इसके लिए अपनी आर्थिक स्थिति मजबूत करना चाहेंगे। अगर आप किसी कंपनी में काम कर रहे हैं तो कंपनी की मजबूती के लिए आपसे अतिरिक्त योगदान मांगा जा सकता है। कोई अतिरिक्त जिम्मेदारी लेकर आप अपना योगदान दे सकते हैं। आपकी इस नीति का आपको आगे चलकर काफी फायदा होगा।
राशि सिंह हेल्थ।
आपकी नकारात्मक सोच आपका स्वास्थ्य बिगाड़ सकती है। याद रखें, नकारात्मक सोच वालों का जीवन अच्छा नहीं होता, इसलिए सकारात्मक सोच रखें। आप किसी भी वजह से गुस्सा न करें और ना ही तनाव लें, इससे आपको शारीरिक चोट मिल सकती है। आप सकारात्मक सोच रखें जिससे तनाव कम हो और आप स्वस्थ जीवन जिएं।
राशि कन्या ओवरव्यू।
आज आप अपने दोस्तों के साथ खूब नाचने गाने में व्यस्त रहेंगे। आपके दोस्त आज आपके घर भी आ सकते हैं। उनका दिल से स्वागत करें। उनसे मिलकर आपका तनाव बिल्कुल खत्म हो जाएगा। उनके साथ मिलकर आप अपनी पुरानी यादें ताजा करेंगे, जिससे आपको बहुत खुशी होगी।
राशि कन्या रोमांस।
ऐसी संभावना है कि आज आपका पहला आकर्षण पहला प्यार बन सकता है। आज आप अपने सपनों के सौदागर से मिलेंगे और उसके सारे गुण आपको दिखेंगे। कल्पना के प्रवाह में बहने से पहले निश्चित कर लें कि ये सिर्फ आकर्षण तो नहीं। अगर ऐसा नहीं है तो इसे जिंदगी भर का रिश्ता बनाने की कोशिश कीजिए।
राशि कन्या करियर।
आज आप पाएंगे कि आपको अपने काम के लिए अपनी छुपी हुई प्रतिभा को बाहर निकालना होगा। शायद आपको नहीं पता कि आप कितने कलात्मक और प्रतिभाशाली हैं। नए विचारों का प्रयोग करने में बिल्कुल ना घबराएं, क्योंकि शायद इन विचारों से आपका काम बन जाए। आपके उच्चाधिकारी व सहकर्मी आपकी प्रतिभा को देखकर आपसे प्रभावित होंगे और आपके प्रोजेक्ट को देखकर आपकी प्रशंसा करेंगे।
राशि कन्या फाइनेंस।
जमीन से जुड़े सभी लेन देन आपके लिए शुभ हो रहे हैं। अगर आप किसान हैं तो आपकी फसल अच्छी होगी। यदि आप माली हैं तो मुरझाए हुए फूल भी खिलते नजर आएंगे। यदि आप जमीन विकसित करने वाले हैं तो आज आपके सभी भूखंड नियमित कर दिए जाएंगे। अतः आज का दिन जमीन व्यवसाय में लगे लोगों के लिए अच्छा है। बीते समय में किया गया परिश्रम आज फलदायक सिद्ध होगा। आप अपने आप को आज दुनिया का सबसे खुशनसीब इंसान समझ सकते हैं।
राशि कन्या हेल्थ।
आज थोड़ी सावधानी की आवश्यकता है, क्योंकि त्वचा संबंधित बीमारी होने की आशंका है। सूर्य से बचकर रहें और पानी खूब पिएं। तैलीय खाना और धूल से बचकर रहें। इससे आपकी त्वचा और स्वास्थ्य अच्छा रहेगा।
राशि तुला ओवरव्यू।
आज आप ध्यान रखें कि आप किस पर भरोसा कर रहे हैं। आपकी आदत है कि आप आंख बंद करके किसी पर भी भरोसा कर लेते हैं। अपनी ये आदत बदल लें, वरना किसी दिन आपको पछताना पड़ सकता है। वह आप किसी मुसीबत में भी पड़ सकते हैं। कोई भी निर्णय लेते समय अपने अंदर की आवाज जरूर सुनें। अगर सामने वाला व्यक्ति आपको सच्चा लगे तो भी अपनी जिंदगी की बागडोर उसके हाथ में ना सौंपें।
राशि तुला रोमांस।
आज आप अपने संबंध को अगले स्तर पर ले जाने के बारे में सोचेंगे। हो सकता है आप अकेले हों और किसी साथी के प्रति प्रेम की भावना विकसित हो रही हो, अथवा आप किसी से मिल रहे हैं और शादी के विषय में सोच रहे हैं। दोनों ही सूरतों में संबंध को अगले स्तर पर ले जाना आपका मुख्य लक्ष्य होगा।
राशि तुला करियर।
इस समय आप खुद को अपने कार्यालय में बहुत प्रभावी पाएंगे। आज आपका लीडर होने का हुनर अपने चरम पर होगा और दूसरे लोग इस बात की सराहना करेंगे। आपके सितारे ऐसी स्थिति में हैं कि आपको अपने इस हुनर को प्रदर्शित करने के लिए और अधिक जिम्मेदारियां लेनी होंगी।
राशि तुला फाइनेंस।
इधर उधर से किए गए सभी कर्जों की कुल रकम को जोड़ें, उसमें क्रेडिट कार्ड की बकाया रकम भी जोड़ लें। क्रेडिट कार्ड से खरीदारी करते समय उसके नियम और शर्तों को हर पल ध्यान में रखें। सभी देनदारियों का ध्यान रखकर उनको चुकता करने की ठोस योजना बनाएं। आपने इसका ध्यान नहीं रखा तो आप ही मुसीबत में पड़ेंगे।
राशि तुला हेल्थ।
आज आपकी सेहत थोड़ी नाजुक रहेगी। हो सकता है आप कोल्ड की समस्या से परेशान रहें। आप जल्दी ही राहत की सांस लेंगे और फिर से पहले जैसे हो जाएंगे। अपनी सेहत को ठीक रखने के लिए व्यायाम करें, संतुलित भोजन लें और जल्दी ही आप पहले जैसे हो जाएंगे।
राशि वृश्चिक ओवरव्यू।
आज आपको वो प्रशंसा मिलेगी जिसकी आप अपेक्षा भी नहीं कर रहे थे। आपने निस्वार्थ भाव से काम किया जिसका फल अब आपको मिलेगा। शायद आपने अपना काम बहुत मेहनत से किया है और आपको इस बात का एहसास भी नहीं था कि उच्चाधिकारी आप पर नजर रखे हुए हैं। जब आपको आपके काम के लिए सराहा जाएगा तो आपको बहुत खुशी होगी। आपको कोई इनाम भी मिल सकता है।
राशि वृश्चिक रोमांस।
अपने प्रेम को ताजा रखने का प्रयास करें। अपने साथी के साथ रात का खाना मदद करेगा। याद रखें कि बिना अपेक्षाओं के दिए हुए पूरे प्रेम में जादुई शक्ति होती है जो आपके संबंध में पूर्णता लाएगी। सभी जिंदगी में रोमांच चाहते हैं, इसलिए बोरियत से बचें व अपने जीवन को सच्चे प्रेम से भर दें।
राशि वृश्चिक करियर।
आज के दिन आपको अपने समूह के सदस्यों का सहयोग लेना होगा। इसके लिए प्रेरणास्पद विचार साथ में रखने होंगे जिससे समूह एक साथ चल सके। सभी को ये बता दें कि आपकी उनसे क्या अपेक्षाएं हैं व उन्हें कैसे सारा काम करना है। दिन के अंत में काम न करने वालों को प्रेरणा मिलेगी।
राशि वृश्चिक फाइनेंस।
अपने व्यवसाय में होने वाले छोटे मोटे उतार चढ़ाव से आप विचलित न हों। व्यवसाय में अच्छी सफलता के लिए आप निरंतर कठिन परिश्रम करते रहें। आपके आसपास के लोग आपके व्यवसाय के तरीकों की सराहना करेंगे। अतः आप उन महत्वपूर्ण व्यवसायियों से व्यवसाय के अच्छे गुण अपनाने की कोशिश करें। वे व्यक्ति जो आश्वस्त हैं कि व्यवसाय के प्रति समर्पित हैं तथा वे आर्थिक जोखिम उठाने को तैयार हैं, उन्हें अच्छे व्यवसाय के अवसरों की कोई कमी नहीं है।
राशि वृश्चिक हेल्थ।
अपनी त्वचा को लेकर सावधान रहें, कोई बीमारी हो सकती है। खुद को ढककर रखें और सूर्य से बचाकर चलें। अपनी त्वचा को सूर्य से जलने से बचाएँ। अगर जरूरत हो तो डॉक्टर से सलाह लें।
राशि धनु ओवरव्यू।
आज विद्यार्थियों का मन किताबों से हटकर अपने दोस्तों के साथ मजे करने को करेगा। जो लोग रात दिन एक करके मेहनत कर रहे थे वो थोड़ा आराम कर सकते हैं, लेकिन अपनी पढ़ाई और मस्ती में संतुलन बनाए रखें।
राशि धनु रोमांस।
आपके पसंदीदा कामों से आज आपका साथी भी भरपूर आनंद प्राप्त करेगा। साथ साथ काम करने से आपसी रिश्ते और अधिक मजबूत होंगे। यही उचित समय होगा जब आप अपने मन के भावों को साथी के समक्ष रख सकें, जिसका अच्छा परिणाम प्राप्त होगा।
राशि धनु करियर।
आज आपकी आजीविका में भौगोलिक परिवर्तन परिलक्षित हो रहे हैं। आप नौकरी बदल सकते हैं। यदि आप घर से काम करते हैं या आपका स्वयं का प्रतिष्ठान है तो आज के दिन आप अपना कार्यालय भी बदलने की सोच सकते हैं। इस अवसर को अपनी सुविधाएँ बढ़ाने के लिहाज से उपयोग में लाएँ।
राशि धनु फाइनेंस।
व्यवसाय के क्षेत्र में बन रहे नए संपर्कों से आपको फायदा पहुँचाने वाले नए मौके मिलेंगे। हालाँकि इन्हें हासिल करने से पहले इसके दोनों पक्षों को ठीक से समझना बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपको अपनी बौद्धिक क्षमता का इस्तेमाल पैसा कमाने के लिए भी करना चाहिए। इससे आपको अपना प्रोजेक्ट जल्दी पूरा करने में तो मदद मिलेगी ही, नए नए विचार भी दिमाग में आएँगे। आप अपने दृढ़ प्रयासों से अपने लक्ष्य को पा लेंगे और आपके सपने साकार होंगे। भविष्य की व्यावसायिक योजनाओं के लिए आपको पूरी प्लानिंग करके चलना चाहिए। इससे अपना आर्थिक लक्ष्य भी पा सकेंगे।
राशि धनु हेल्थ।
आज मधुमेह और मोटापे से ग्रस्त लोगों को ध्यान रखना होगा। इसके कारण आप जरूरी काम भी छोड़ सकते हैं। आपको इससे छुटकारा पाना होगा। इसके लिए आपको मसालेदार व बाहर का खाना छोड़कर नियमित रूप से व्यायाम करना होगा। इस बदलाव का लाभ आपको शीघ्र ही मिलेगा।
राशि मकर ओवरव्यू।
आज का दिन आपके लिए शांति और सुकून लेकर आएगा। आज आपका मन अपने प्रियजनों से मिलने को करेगा। इन खूबसूरत लम्हों का पूरा लाभ उठाएँ, दोस्तों के साथ घूमने फिरने जाएँ और अपने तनाव को दूर भगाएँ।
राशि मकर रोमांस।
एक रोमांटिक दिन आपका इंतजार कर रहा है। आपसी खुशी के क्षणों का आनंद उठाने के लिए तैयार रहें, एक दूसरे के मददगार बनें।
राशि मकर करियर।
आज आप अपने व्यवसाय को लेकर किसी भी प्रकार के भागीदारी संबंधी प्रश्न को हल नहीं कर पाएंगे। आपको ये महसूस होगा कि भागीदारी तो चल रही है, परंतु संबंध समाप्त हो चुके हैं। आज के दिन किसी भी प्रपत्र में शामिल होने से पहले भी कई बार सोचें।
राशि मकर फाइनेंस।
अगर आप कानून संबंधित काम करते हैं, विशेषकर सामाजिक कानून, तो आपका आज का दिन अत्यंत लाभदायक होगा। आपके हाथ में एक बड़ा काम अर्थात व्यवसाय आएगा या फिर आपको पद वृद्धि मिलेगी। इस समय को अपने आर्थिक लक्ष्य को पाने के लिए इस्तेमाल करें।
राशि मकर हेल्थ।
सिर दर्द से सावधान रहें। ज्यादा तनाव, थकावट, बड़ी रुकावटें हो सकती हैं, इसलिए आपको आराम के लिए योग और श्वास संबंधी इसलिए आपको आराम के लिए योग और श्वास संबंधी व्यायाम करने होंगे, क्योंकि इसी से आप शांत और हल्का महसूस करेंगे।
राशि कुंभ ओवरव्यू।
आज आपको अपने गुरु की सलाह अपने लंबे समय से चले आ रहे दुखों को खत्म करने के लिए लेनी चाहिए। आपने अपनी तरफ से सब कुछ ठीक करने की कोशिश की, लेकिन ये वक्त है अपने ऐसे ही जानकार की सलाह लेने का जो आपके करीब हो और आपकी परवाह करता हो। अपने उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए उनकी सलाह का उपयोग करने में जरा भी न हिचकें।
राशि कुंभ रोमांस।
अनावश्यक वाद विवाद से बचें एवं जल्दी ही पलटकर अपना रोष व्यक्त ना करें, अन्यथा यही आपके रिश्तों में तनाव का कारण बन जाएगा। आज के दिन घर में शांति बनाए रखें व अपने साथी के साथ मिलकर भरपूर आनंद लें। आखिरकार आपका प्यार आपके बिगड़े मिजाज को खुश मिजाज बना देगा।
राशि कुंभ करियर।
आज कुछ परेशानियों की वजह से आपका काम कुछ धीरे ही चल रहा है। इस समय का लाभ उठाकर आप इस बात पर विचार कर सकते हैं कि आप अपने काम से क्या चाहते हैं। अगर आपको लगता है कि आपके काम का प्रतिफल आपके अनुसार नहीं है, तो आपको इस पर एक बार फिर से विचार करना चाहिए।
राशि कुंभ फाइनेंस।
यदि आपने व्यापार या पर्सनल कर्ज के लिए आवेदन कर रखा है तो आज आपको सकारात्मक समाचार मिलेगा। इसके लिए लंबा इंतजार करना पड़ा, लेकिन चलिए सब्र का फल तो मीठा मिला। ध्यान रहे कि उधार उतना ही लें जितना कि चुकता कर सकें।
राशि कुंभ हेल्थ।
आज आपको महसूस होगा कि आपके दोस्त और घर वाले आपके स्वास्थ्य की चिंता करते हैं और आपको स्वस्थ जीवन शैली अपनाने में मदद करेंगे। आप हर काम में अकेला महसूस नहीं करेंगे। आपके साथ हमेशा आपका कोई साथी होगा जो आपको किसी कार्य में अकेला महसूस नहीं होने देगा।
राशि मीन ओवरव्यू।
आज आपका दिल और दिमाग दोनों ही पूरी मस्ती में रहेंगे। आपका मन काम में बिल्कुल नहीं लगेगा। आप शायद अपनी जिम्मेदारियां भी ठीक से ना निभा पाएं। मौज मस्ती करना गलत नहीं है, लेकिन आपको इसके साथ अपनी जिम्मेदारियों का भी ध्यान रखना चाहिए।
राशि मीन रोमांस।
रोमांस की दुनिया में आज आपके लिए सीख यही रहेगी कि अगर आप अपने पार्टनर से प्यार पाना चाहते हैं तो आपको भी वो उसे देना होगा। ये एक तरफा नहीं हो सकता। आप पहले पहल करें, आपका पार्टनर खुद ही अपनी भावना आपके सामने रख देगा। इससे बहुत सारे लोग आपसे मिलने की चाह रखेंगे।
राशि मीन करियर।
अगर आप इस समय बेरोजगार हैं तो आपको कोई अच्छी नौकरी मिल सकती है। जिस दिशा से नौकरी मिलने की उम्मीद है उस तरफ अपनी आंख व कान खुले रखें और जैसे ही कोई नया मौका मिले उसे तुरंत ही झपट लें।
राशि मीन फाइनेंस।
अगर आपके पास निवेश करने के लिए कोई अतिरिक्त पैसा है तो आपको निवेश के कई सारे विकल्पों पर विचार करना चाहिए। लंबे समय के निवेश के ख्याल से संपत्ति में पैसा लगाना ठीक रहेगा। अपने व्यापार में भी अलग-अलग योजना बनाकर उसमें निवेश कर आप आज के दिन का लाभ उठा सकते हैं। आज सभी तरह के विकल्पों पर विचार कर लें। कुछ ऐसे विकल्प सामने होंगे जो आपको पहले कभी नहीं दिखे थे।
राशि मीन हेल्थ।
ज्यादा खाने की वजह से आप खुद को सेहतमंद महसूस करेंगे। व्यायाम करना ना भूलें, इससे आपका वजन नहीं बढ़ेगा। आलसपन के शिकार ना बने और स्नैक्स ना लें।